आखिर इस चेहरे की कीमत 110 करोड़ क्यों है? एक ऐसा तलवारबाज जो अपनी तलवार से गोली को काट देता है।
अच्छा।
और क्या होगा अगर कोई डेटॉल पी ले तो? जानने हैं ऐसे ही फैक्ट्स तो बने रहिए वीडियो के अंत तक।
Factified. Facts on your face.
Fact number पंद्रह, क्या एक चेहरे की कीमत 110 करोड़ रुपए हो सकती है? हॉलीवुड मूवी के इस छोटे से सीन में एक नकली चेहरा बनाने के लिए पूरे 110 करोड़ रुपए खर्च कर दिए गए। अजीब है ना? साल 2015 में टर्मिनेटर जेनेसिस नाम की एक फ़िल्म आई थी, जिसमें पैंसठ साल के फ़ेमस हॉलीवुड एक्टर अर्नोल्ड को 40 साल के अपने ही यंग कैरेक्टर से लड़ना था। मूवी में इस यंग अर्नोल्ड को एकदम पास से दिखाना था, इसलिए कहीं से भी चेहरे को नकली नहीं दिखा सकते थे और सिर्फ़ पाँच मिनट के एक सीन के लिए वीएफएक्स टीम को पूरे 110 करोड़ रुपए खर्च करने पड़े। फैक्ट नंबर 14 करोड़ 10 करोड़, अरब। दस अरब और खरब, लेकिन खरब के बाद क्या? यानी खरब के बाद क्या आता है? खरब के बाद आता है नील नील के बाद आता है पद्मा पद्मा के बाद शंख और शंख के बाद महाशंख। यही नहीं, इसके आगे भी है महाशंख से अंक और महा उपार्ध और उसके बाद जल्द फिर माध, फिर परार्ध और उसके बाद अंत। लेकिन अंत पर गिनती अंत नहीं होती, इसके बाद महाअंत, फिर आता है शिष्ट, उसके बाद सिंघर और अंत में आता है महसिंघर और अदंत सिंघर। सबसे आखिरी गिनती यानी अधंत सिंघर में एक के आगे पूरे इकतालीस ज़ीरो लगते हैं, यानी हिंदी की गिनती काफ़ी रिच है। फैक्ट नंबर तेरह, इस फ़ोटो में आप जो देख रहे हैं वो दुनिया का सबसे खूबसूरत ब्रिज माना जाता है। इस ब्रिज का नाम है गोल्डन ब्रिज। वियतनाम के बाना हिल्स में बने इस पुल की खासियत ये है कि ये कंक्रीट के दो बहुत बड़े हाथों पर टिका हुआ है। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि ये पुल भगवान के हाथों पर बना है। इसकी लंबाई 150 मीटर है और इसके पीले रंग के कारण इसे गोल्डन ब्रिज भी कहा जाता है। फैक्ट नंबर 12 दोस्तों, तलवारबाजी एक बेहतरीन आर्ट है, लेकिन क्या आपने किसी ऐसे इंसान के बारे में सुना है जो अपनी तलवार से बंदूक से निकली गोली को भी काट सकता है? इनका नाम है इसाओ माची और ये जापान के रहने वाले हैं। कहते हैं कि जब माची के हाथ में तलवार हो तो बंदूक से निकली गोली भी उनका कुछ बिगाड़ नहीं सकती। माची अपनी तलवार से 332 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से निकली बुलेट को भी दो हिस्सों में काट चुके हैं। बता दें कि माची ने पांच साल की उम्र से ही तलवार चलाने की प्रैक्टिस शुरू कर दी थी और आज वो इसके बेताज बादशाह हैं। फैक्ट नंबर 11, सुपरमार्केट या फिर किसी मॉल में जाकर आपके कानों में कोई म्यूज़िक ना पड़ा हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आपके मन में भी ये सवाल आया होगा कि आखिर ये म्यूज़िक बजता क्यों है? क्या ये बस ऐसे ही बजाया जाता है या फिर इसके पीछे कोई मार्केटिंग स्ट्रेटेजी भी है? दरअसल जब भी हम मॉल में घुसते हैं, एक धीमा धीमा और कानों को अच्छा लगने वाला म्यूज़िक सुनने को मिलता है। इस म्यूज़िक को सुनकर लोग रिलैक्स हो जाते हैं और उनकी चलने की स्पीड कम हो जाती है और वो मॉल में रखी चीजों को बिना जल्दबाजी के अच्छे से देख पाते हैं। और ये शॉपिंग मॉल्स के ज़्यादा से ज़्यादा सामान बेचने की ऐसी स्ट्रेटजी है।
जो जाने अनजाने में आपसे ज़्यादा खर्च करा देती है। फैक्ट नंबर दस, आज की दुनिया में बिना सीमेंट के किसी भी बिल्डिंग को बनाना इम्पॉसिबल सा है। पहले के बिल्डिंग्स चूना पत्थर के घोल से बन जाती थी, पर अब इसकी जगह सीमेंट ने ले ली है। पर क्या आपको पता है कि बिल्डिंग बनाने में यूज़ होने वाली सीमेंट बनती कैसे है? दरअसल सीमेंट बनाने के लिए पहले चूना पत्थर को खदानों से निकालकर उसमें क्ले मिक्स करते हैं और इस मिक्सचर को एक भट्टी में हाई टेम्परेचर पर जलाया जाता है। इससे जो चीज़ मिलती है, उसे खंगर यानी क्लिंकर कहा जाता है, जिसके बाद इसमें जिप्सम मिलाकर इसे महीन पीसा जाता है। इस तरह से एक बड़े प्रोसेस से सीमेंट को बनाया जाता है। फैक्ट नंबर नौ क्यूआर कोड से पेमेंट करते टाइम आपने ध्यान दिया होगा कि क्यूआर कोड में तीन कोनों पर ही स्क्वायर होता है, जबकि चौथा कोना बिना स्क्वायर के होता है। ऐसा दरअसल इसलिए होता है क्योंकि साल उन्नीस सौ बानवे से पहले कई तरह के कोड होते थे, जिसमें बीच में स्क्वायर या सर्कल बने होते थे। इससे होता यह था कि जब लगातार कई कोड एक साथ स्कैन किए जाते थे तो स्कैनर कई बार दो कोड्स को मिक्स करके एक साथ स्कैन कर लेता था। इस प्रॉब्लम से बचने के लिए डेंजो वेब नाम की कंपनी के एक इंजीनियर ने तीन स्क्वायर वाले क्यूआर कोड को बनाया। इससे पता चलता है कि कोड को कहां से कहां तक स्कैन करना है। फैक्ट नंबर आठ, क्या आपने कभी सोचा है कि हमारी बॉडी की स्किन का वज़न आखिर कितना होता है? स्किन ही हमारे शरीर का सबसे बड़ा बॉडी पार्ट है। हमारी बॉडी का 15 प्रतिशत वज़न त्वचा का ही होता है, यानी कि एक सौ किलो के आदमी के पास 15 किलोग्राम की स्किन होती है। अगर इंसान के शरीर की चमड़ी को अगर समतल फैलाया जाए तो ये 20 स्क्वायर फुट जगह को घेर लेगी। और स्किन से जुड़ी एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि हमारे स्किन सबसे ज़्यादा सुअरों से मिलती है और बॉडी में सबसे पतली चमड़ी आँखों की होती है और सबसे मोटी चमड़ी हमारे तलवों की होती है। क्या आपको ये बात पता थी? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फैक्ट नंबर सात, कभी आपने सोचा है कि हमें उंगलियाँ चटकाना अच्छा क्यों लगता है और उंगलियाँ चटकाने पर आवाज़ क्यों आती है? जब हम अपनी फिंगर्स चटकाते हैं तो हम अपने जॉइंट्स को खींच रहे होते हैं। हमारी हड्डियों के जॉइंट्स में एक फ्लूइड पाया जाता है, जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहा जाता है। इस फ्लूइड में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जैसी गैसें होती है, जो बुलबुले पैदा करते हैं। जब हम उंगलियाँ चटकाते हैं तो उंगलियों के ज्वाइंट्स पर प्रेशर कम हो जाता है और इससे साइनोवियल फ्लूइड के बुलबुले भी फूट जाते हैं और इसी से चटकने की आवाज़ भी पैदा होती है। फैक्ट नंबर छह, ब्लड डोनेशन से कई लोगों की जान बच जाती है, लेकिन अक्सर ब्लड डोनेट करने के बाद डोनर यानी कि डोनेट करने वाले को पता ही नहीं होता कि उसका ब्लड कहां गया और कब यूज़ हुआ, लेकिन स्वीडन में ऐसा नहीं होता। आपको बता दें कि स्वीडन में अगर आप ब्लड डोनेट करते हैं तो आपको एक thank you message भेजा जाता है, लेकिन इसके साथ ही एक बार आपको thank you और बोला जाता है, और ऐसा तब होता है जब वह ब्लड किसी के काम आ जाता है। इससे डोनर को पता चल जाता है कि उसका डोनेट किया हुआ ब्लड किसी जरूरतमंद को मिल चुका है।
फैक्ट नंबर पाँच, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर कोई इंसान डेटॉल पी ले तो क्या होगा? डेटॉल एक क्लीनिंग एजेंट है। इसे पीने से कई तरह की दिक्कतें हो सकती है। अगर गलती से भी किसी ने डेटॉल पी लिया तो उसमें एक ऐसा केमिकल मौजूद होता है जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को नुकसान पहुँचा सकता है। इस केमिकल का नाम है क्लोरोएक्सोनॉल। इसका यूज़ बैक्टीरिया और सर्जरी के औजारों को साफ़ करने में होता है। इसके असर से आप अकेला और डीमोटिवेटेड भी फील करने लगेंगे। यही नहीं, अगर आपने इसे बहुत ज़्यादा पी लिया है तो ये आपके लंग्स पर असर करेगा, जिससे आपकी जान भी जा सकती है। इसलिए कभी भी ऐसा स्टंट करने की कोशिश मत कीजिएगा। फैक्ट नंबर चार। दोस्तों, इन दिनों केटीएम कंपनी की बाइक्स का क्रेज लोगों के सिर चढ़कर बोल रहा है। लेकिन क्या आपको पता है कि केटीएम कहाँ की कंपनी है और इसका पूरा नाम क्या है? दोस्तों, केटीएम का फुल फॉर्म है क्राफ्ट फेहर जियोस ट्रंकन पोल्स मैटिगोफन। मज़ेदार बात यह है कि इतने बड़े और कठिन नाम का हिंदी मतलब बहुत छोटा है। केटीएम कंपनी का नाम जर्मन और इंग्लिश दो शब्दों के मेल से बना है। हिंदी में इसका मतलब हुआ मोटर बाइक। सही सुना आपने, मोटर बाइक। सचमुच कंपनियाँ कुछ भी नाम रख देती हैं। फैक्ट नंबर तीन, टीवी पर मैच या कोई पॉपुलर शो देखते टाइम आपने कई बार ऐसा एक नंबर आपकी स्क्रीन पर देखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये नंबर क्या करता है और ये कितना पावरफुल नंबर है? दरअसल इस नंबर में आपके सेट टॉप बॉक्स की डिटेल शामिल होती है। इसे इसलिए चलाया जाता है ताकि कंटेंट को साफ़ किया जा सके, क्योंकि कई लोग टीवी के कंटेंट को लाइव चला देते हैं या इंटरनेट पर अपलोड कर देते हैं। ऐसी सिचुएशन में इंटरनेट पर अपलोड किए गए कंटेंट में स्क्रीन पर जो नंबर चल रहा होता है, सेटअप बॉक्स के मालिक या ब्रॉडकास्टर उस नंबर से सेटअप बॉक्स को ट्रेस करके क्रिमिनल्स को जेल पहुँचा सकते हैं। इसलिए स्क्रीन पर दिखने वाला ये छोटा सा नंबर काफ़ी पावरफुल भी होता है। फैक्ट नंबर दो, हम सभी जानते हैं कि इंडियन रेलवे के पास एशिया का सबसे बड़ा और वर्ल्ड का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। आज हम आपको बता रहे हैं भारत के सबसे बिज़ी और सबसे बड़े रेलवे स्टेशन के बारे में। देश का सबसे बड़ा और सबसे बिज़ी रेलवे स्टेशन है हावड़ा रेलवे स्टेशन। इस स्टेशन में कुल तेईस प्लेटफॉर्म हैं, जो कुल मिलाकर डेली दस लाख से ज़्यादा लोगों की सेवा कर रहे हैं। वैसे एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि इंडिया का सबसे लंबा railway station Gorakhpur junction railway station है और नई दिल्ली वो स्टेशन है जहाँ से सबसे ज़्यादा ट्रेन गुजरती हैं। फैक्ट नंबर एक, क्या आपने कभी नवजात बच्चे को रोते हुए नोटिस किया है? अगर किया है तो आपको इस फैक्ट के बारे में पता होगा कि जो दो से तीन महीने तक के बच्चे जो होते हैं, उनकी आँखों से रोते वक्त आँसू नहीं निकलता। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एक बच्चे की आँसू की ग्लैंड्स पूरी तरह से डेवलप नहीं हुई रहती हैं। ऐसा नहीं है कि उनको आँसू आते ही नहीं, ये आँसू इतने कम होते हैं कि ये बच्चों की आँखों को ही कवर कर पाते हैं, लेकिन ये ड्रॉप्स की तरह उनके गोल मटोल गाल पर नहीं गिरते। पैदा होने के एक से दो महीने बाद आँसू की ये ग्लैंड पूरी तरह से डेवलप हो जाती है और बच्चों के आँसू निकलने लगते हैं। तो दोस्तों, ये थे वो अमेजिंग फैक्ट्स जिसे जानकर आप हर बार की तरह बन जाते हैं ज्ञान की किताब। तो अगर आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया हो, जो कि आया ही होगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कौन सा फैक्ट आपको ज़्यादा अमेजिंग लगा, ये हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा।